जैपू, जोदपू, बॉंबय, हैजिरबाद और बहार के मुणकों में جएसे दुबाइं में जाते हैं हों और थ्रिक्वेचलन में तो यहां का फॉलो डिफूर्ण इसलिए है क्योंकि यहां का फॉलो कम्मुनिटी स्पोर्ट है इधर के लोग पैसे की वज़े से या किसी एक मोटिवेशन की वज़े से नहीं खेल रहे हैं वो इसलिए खेल रहे हैं क्योंकि वो अपनी कम्यूनिटी के साथ जुनना जाते हैं और उनको लगता है कि अगर वो इचीज करेंगे और कंटिनू करेंगे तो अपना ट्रडिशन जो है वो आगे लेके जा सकते हैं तो मैं यहाँ आज आई यहाँ पे तो रिवाइव करने का एगी है क्योंकि द्रास में अभी भी आप बो को अपना लोगता है तो ला पूलू एस शिएन देली का बहुत सु कुरकुजार हो जो हमालियन पॉलो कल्चिरर एंड ट्रेशनल डिवल्मेंट एसोसेशन के साथ यहां पे लाव पॉलो की वसातत से एक एक्जिबिशन में ट्रेशनल पॉलो का दिखाया जा रहा है मैं लाव पॉलो एसोसेशन का तहदिल से शुक्र गुजार हूँ कि इस फार फॉलंग एरिये में जहां पे कोई भी एक्जिबिशन या कोई भी सुविदा नहीं है यहां आके हमारे पॉलो को ट्रेशनल पॉलो को रिवाईव करना चाते हैं मैं इनके लिए दिल की अमीग गहरायों से इनका शुकरिया अदा करता हूँ और द्रास वासियों और लदाख वासियों की तरफ से भी इनको मैं मुबारक बात पेश करता हूँ कि आप हमारे इस बेगोड एरिये में आए और हमारे इस ट्रेशनल पॉलो को रिवाईव करने में और इसको आगे प्रोमोशन करने में आपने कफी काफी तकलिफे उठाई बहुत और हमारे पॉलो एस्टेशन को यहां पे हमें सवईदा नहीं है हर चीज की सवईदा हम प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं में चोटे से टाइम पे इतना कुछ करना हमारे लिए बहुत बड़ी फक्रकी बात है और मैं इन मेडमों का और जो साथ में सराये हुए हैं ला पॉलो एस्टेशन का बहुत शुक्र गुजार हूँ कि आप लोग अपना कीमती वाकर निकाल कर यहां पे हमारे इस ट्रेशनल पॉलो को रिवाइव कर रहे हैं और मुझे उमेद है कि आप इसको एक अच्छी डॉक्मेंटरी के ताहत इस पलेशो को पूरे इंडिया में दिखाओगे हम आपके बहुत शुक्र गुजार है